नालागर विधान सभाग शेत्र से राश्ट्रिय देव भूमी पार्टी के प्रतियाशी जगदीश चन जग्गानी अपने समर्थकों के साथ नामांकन भरा। जगदीश चन ने मीडिया से बाच्षीत में लोगों से कहा कि राश्ट्रिय देव भूमी पार्टी का एक ही मकसद है कि पूरे देश में आर्थिक स्थिती पर आरक्षन होना चाहिए और नालागर में बेतर शिक्षा होनी चाहिए इसलिए जनता उनका साथ ते जगदीश चन उनने तहा कि हम सिरफ आपके बच्चों के भविश्य के लिए आवाज उठा रही हैं ताकि आरक्षन की वजह से पड़े लिखे बच्चे भी बेरोजगार घूमने को मचबोर ना हो प्रुजहान है और लगता है कि इस बार राष्टी नालागर की जनता जो राष्टी देव भूमी पार्टी के वीदवार को भारी मत्तों से जिताएगी नालागड़ की जनता से hara jodkar आगर है की हमारी राष्टे देव भूमी पार्टी का चुनावचिन आ चुख है जो शाख़ात भगवान शिरी खृ रिशन का आशिवात बांसरी हमारा चुनावचिन आया है और नालागड की जनता से आगर है कि बांस्री के निशान पर मोहर लगाएं और राफ्टे देव दूरु पार्ट निजों पिता है लाइफ टेइम्स टीवी के लिए नालागड से अजे रतन के विपोट नालागड विधान सभाग शेतर से राश्ट्रिय देव भूमी पार्टी के प्रतियाशी जग्दीश चन जग्गानी अपने समर्थकों के साथ नामांकन भरा जगदीश चन ने मीडिया से बाच्रीत में लोगों से कहा कि राश्ट्रिय देव भूमी पार्टी का एक ही मकसद है कि पूरे देश में आर्थिक स्थिती पर आरक्षन होना चाहिए और नालागर में बेतर शिक्षा होनी चाहिए इसलिए जगदीश चन ने कहा कि हम सिरफ आपके बच्चों के भविश्य के लिए आवाज उठा रही है ताकि आरक्षन की वजह से पड़े लिखे बच्चे भी बेरोजगार घूमने को मजबूर ना हो बहुत अच्छा लोगों का पूजहान है और लगता है कि इस बार राष्ट्री नालागर की जनता से आज जोड़कर आगर है कि हमारी राष्ट्री देभूमी पार्टी का चुनावचिन आ चुका है जो शाषात बगवान श्री क्रिशन का आशिवाद बांसरी हमारा चुनावचिन आया है और नालागड की जनता से आगर है कि बांसरी के निशान पर मोहर लगाएं और राष्टे देव बूरु पार्टी के जिता है लाइफ टैम्स टीवी के लिए नालागड से अजे रतन के वेपोट शुनी शुनी एक साथ दूपर